भाजपा में शामिल होने के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया पहली बार भोपाल पहुँचे। एयरपोर्ट पर बड़ी तादाद में भाजपा कार्यकर्ता और समर्थक सिंधिया के स्वागत के लिए पहुँचे। समर्थक अपने साथ ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनके पिता माधवराव सिंधिया के पोस्टर भी लाए। सिंधिया एयरपोर्ट से भाजपा कार्यालय तक रोड शो कर रहे हैं। वे भाजपा कार्यालय में ही कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। इसी बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सिंधिया पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि सिंधिया अपने राजनीतिक भविष्य को लेकर डरे हुए थे और वे इसीलिए विचारधारा को जेब में रखकर आरएसएस के साथ चले गए। भोपाल एयरपोर्ट से शुरू हुआ सिंधिया का रोड शो भाजपा कार्यालय पहुंचकर खत्म होगा। इस 20 किलोमीटर लंबे रोड शो के बाद सिंधिया भाजपा कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। इसके बाद वे ग्वालियर चंबल संभाग से अपने समर्थकों के साथ मुलाकात करेंगे। रोड शो में कार्यकर्ताओं की भीड़ देखकर सिंधिया काफी खुश नजर आए। मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि लोगों का स्नेह मेरी पूंजी है। सिंधिया के कांग्रेस छोड़कर भाजपा में जाने पर राहुल गांधी ने कहा, यह विचारधारा की लड़ाई है। एक तरफ कांग्रेस की विचारधारा है और दूसरी तरफ आरएसएस भाजपा की विचारधारा है। ज्योतिरादित्य सिंधिया की विचारधारा मुझे पता है, लेकिन वे सियासी भविष्य को लेकर डरे हुए हैं। वे मेरे मित्र हैं और मैं उनकी विचारधारा को जानता हूं। उन्होंने इसे अपनी जेब में रख लिया और आरएसएस के साथ चले गए, लेकिन सच्चाई यह है कि वहां पर उन्हें ना इज्जत मिलेगी ना ही उन्हें संतुष्टि मिलेगी। मेरी उनसे पुरानी दोस्ती है। सिंधिया जी के दिल में जो है वो जुबान पर नहीं है। रोड शो के दौरान रोशनपुरा चौराहे पर जवाहर भवन के सामने कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने सिंधिया के विरोध में नारेबाजी की। जवाहर भवन में जिला कांग्रेस का कार्य का कार्यालय है। इससे पहले गुरुवार सुबह सीएम हाउस के पास पॉलिटेक्निक चौराहे पर सिंधिया के स्वागत में लगे पोस्टरों पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने काला रंग डाल दिया और उन्हें फाड़ भी दिया। बताया जा रहा है कि सिंधिया का यह पोस्टर मुख्यमंत्री कमलनाथ के पोस्टर के ऊपर लगा गया था। भाजपा कार्यालय में राजमाता विजयाराजे सिंधिया की प्रतिमा के पास ज्योतिरादित्य सिंधिया के पिता माधवराज सिंधिया का फोटो माल्यार्पण के लिए रखा गया है। इसी स्थान पर कुशा भाऊ ठाकरे और पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रतिमा लगी हुई है। ज्योतिरादित्य सिंधिया का भोपाल में भाजपा कार्यालय पहुँचने के बाद सबसे पहले ज्योतिरादित्य को इन प्रतिमाओं और फोटो पर माल्यार्पण का कार्यक्रम है। सिंधिया 13 मार्च को दोपहर 12 बजे भाजपा कार्यालय आएँगे। यहां महापुरुषों के चित्र पर माल्यार्पण करने के बाद राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल करने विधानसभा परिसर जाएंगे। नामांकन दाखिल करने के बाद यहां से उनका दिल्ली जाने का कार्यक्रम है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने ट्वीट किया कि भगवान से प्रार्थना करता हूं कि सिंधिया को भाजपा में सुरक्षित रखें। वहीं राज्य के पूर्व गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह ने कहा कि सिंधिया का स्वागत याद रखा जाएगा। कमलनाथ सरकार अल्पमत में है, उन्हें इस्तीफा देना चाहिए। सदन में विश्वास प्रस्ताव का सवाल ही नहीं उठता। हम सरकार बनाएंगे और अपने घोषणा पत्र के अनुसार अपने काम करेंगे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.